नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, पास में जो घंटा है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आप सभी लोगों के लिए कि ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, टॉस के बाद जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, या फिर मैं कोई भी चेंज करूंगा अपनी टीम में, हंड्रेड परसेंट जो मेरी विनिंग टीम होगी वो आप सभी लोगों को टेलीग्राम चैनल पे दी जाएगी बिल्कुल फ्री में। तो ज़रूर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। इसकी जो मैंने लिंक है वो कमेंट में दे दी है। कमेंट सेक्शन में आप जैसे जाएंगे नंबर फर्स्ट पे जो कमेंट होगा वो हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक होगी, जाकर ज्वाइन कर लेना। उनतीस सौ से ज़्यादा लोग ऑलरेडी यहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं और फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो उम्मीद करूँगा आप लोग भी जाकर ज्वाइन हो जाएंगे और फ्री टीम्स का प्रॉफिट आप लोग भी उठाना चाहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग जो मैच कवर करने जा रहे हैं वो है ड्रीम इलेवन सुपर स्मैश का मेंस मैच, जो यहाँ पर खेला जाने वाला है C S versus CK के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे इस मैच से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सभी जानकारियाँ, कौन सा प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, किस प्लेयर को आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं, मेरी फाइनल टीम क्या होगी, पिच रिपोर्ट यहाँ पर क्या रहने वाली है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिच रहने वाली है वो रहने वाली है हाई स्कोरिंग, और यहाँ पे बैट्समैन को अच्छी खासी मदद मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जो वेन्यू है वहाँ पर बाउंड्रीज बहुत ही छोटी हैं और बॉलर्स के मुकाबले यहाँ पर बल्लेबाजों को अच्छी खासी मदद देखने को मिलेगी। तो जो भी आप लोग टीम क्रिएट करें वो बैट्समैन के फेवर में करें और आज अच्छे बैट्समैन को कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी आप लोग दे सकते हैं। तो मैं बात करूं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की, दो ही पिक आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक तो फ्लेचर की, दूसरी डीन क्लेवर की है। फ्लेचर का इसलिए मैं इंपॉर्टेंट नहीं बता रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा नीचे बैटिंग करने आता है, जबकि जो डीन क्लेवर हैं ओपन भी करने आते हैं और कुछ मैचेस में ओपन भी इन्होंने किया है। तो मैं डेफिनेटली इन्हीं के साथ जाऊँगा और इनका क्रेडिट भी कम है, फ्लेचर के मुकाबले आधा क्रेडिट कम है, तो इसीलिए मैं फ्लेचर की जगह पर डीन क्लेवर को अपनी टीम में लेना चाहूँगा। इनसे ज़्यादा मैचेस इन्होंने खेले हैं, पॉइंट्स भी इनसे ज़्यादा हैं और बैटिंग ऑर्डर भी इनसे ऊपर है। तो सभी मामलों में Dean Clever best wicket keeping option के लिए हमारे लिए सबसे अच्छे प्लेयर माने जाते हैं। बैटिंग की मैं बात करूं तो सबसे बड़ा नाम आता है जॉर्ज वॉकर का, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको पिक करिए। उसके बाद यहाँ पे चैड बोस को मैं लूँगा। रॉस टेलर क्रेडिट इशू होगा तो इसलिए मैं इनको नहीं ड्रॉप कर नहीं लेने वाला हूँ, और साथ में इन्होंने टूर्नामेंट में कुछ ऐसा खास परफॉर्म भी नहीं किया है। मैक्लोर इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हार्ड हीटर है, miss and hit type player है, अगर मतलब आउट हो गया तो ज़ीरो पे आउट हो जाएगा, अगर चल जाता है तो चालीस प्लस मार के ही जाएगा और बीस से कम गेंदों पर भी मार सकता है ये। और यहाँ पे जो बाउंड्रीज हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा छोटी हैं, हाई स्कोरिंग वेन्यू है, तो इस प्लेयर को आप लोग बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिएगा, अपनी टीम में ले लेना। उसके अलावा यहाँ पे आता है एक और कमाल का बैट्समैन will young, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसको भी आपको ज़रूर अपनी टीम में भी कर लेना है। ये भी बहुत ही अच्छा प्लेयर है और वेन्यू के अकॉर्डिंग ये भी बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकता है इस जगह पे। अगर मैं दोस्तों यहाँ पर बात करता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन की, तो देखिए यहाँ पर दो बहुत चार ऑलराउंडर हैं जिनको आप लेना चाहेंगे।
पहला नाम आएगा ब्रेसवेल का, दूसरा नाम आएगा क्लार्कसन का, मकोनी हो गया, उसके अलावा यहाँ पर है डेरी मिशेल। तो अगर आप डेरी मिशेल को लेंगे तो मकोनी को मैं यहाँ पे डेफिनेटली भी करना चाहूँगा, और मकोनी के लिए अगर मुझे यहाँ पे ड्रॉप करना पड़े किसी एक प्लेयर को तो मैं यहाँ पे चैडबोस को ड्रॉप कर दूंगा, लेकिन मकोनी को मैं अपनी टीम में ज़रूर पिक करूँगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चार ओवर का स्पेल कराता है। पिछले मैच में इसने बहुत ही अच्छी बैटिंग की थी, फिफ्टी प्लस स्कोर जहाँ तक किया था इसने, दिखा देता हूँ मैं, देख सकते हैं सिक्सटी नाइन पॉइंट दिए थे और जैसा मैंने कहा फिफ्टी बनाई थी, विकेट नहीं हासिल हुए थे, पर अच्छा प्लेयर है मकोनी, मैं डेफिनेटली इसको लूँगा। बाकी यहाँ पर जे क्लार्कसन की मैं आपको बता दूँ एक ऐसा प्लेयर है, अगर आपके पास ये नहीं हुआ तो आपको किसी भी समय पर ये सारे कॉन्टेस्ट हरवा सकता है, क्योंकि बहुत ही तगड़ा प्लेयर है। पॉइंट्स की अगर मैं बात करूँ, देखिए पॉइंट्स आप इसके देखिए इक्यावन नब्बे, जब जब इसे कम परसेंटेज लोगों ने लिया तब तब इसने अच्छा परफॉर्म किया। छप्पन परसेंट लोगों ने लिया था साठ पॉइंट, सत्तर परसेंट लोगों ने लिया था छियालीस पॉइंट। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर देखिए सात परसेंट लोगों ने लिया था एक सौ अड़तालीस पॉइंट, यानी रिस्क आप इस प्लेयर पे नहीं ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको मैं नहीं छोड़ने वाला हूँ। चाहे तो आप लोग यहाँ पे मैक्लोर को हटा दें, मतलब मैक्लोर को ड्रॉप कर दें, यहाँ पे चेडबोस को ले लें, लेकिन आपको यहाँ पर क्लार्कसन को नहीं हटाना है अपनी टीम से। अभी के लिए मैं चेडबोस के ऊपर रिस्क ले रहा हूँ, इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। अगर चेडबोस आउट होते हैं तो डेरी मिशेल और मकोनी अच्छा परफॉर्म करेंगे, इस बात की गारंटी है। बात करूँ दोस्तों मैं बॉलिंग सेक्शन की, बहुत ही कमाल के बॉलर्स हैं यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ मैट हेनरी की, अच्छा गेंदबाज है, इसको पिक करिए। हर एक मैच में विकेट निकाल के दे देता है, इंटरनेशनल टीम का भी हिस्सा रह चुका है न्यूजीलैंड की, तो मैं इसको भी करूँगा। उसके अलावा ब्लेयर थिकनर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट बॉलिंग कराते हैं, अच्छे गेंदबाज हैं, इस फॉर्मेट में अच्छी बॉलिंग कराना जानते हैं, विकेट निकालना जानते हैं, तो जब भी टीम को विकेट्स की ज़रूरत होगी इनके पास इनकी टीम आएगी। अब बचते हैं यहाँ पर दो लोग, पहला आता है नशल, दूसरे आते हैं विलियम्स, उसके अलावा नीचे एक प्लेयर है हमारा जो है जो फील्ड। जो फील्ड का अगर मैं बात करूँ तो देख सकते हैं सभी मैच में ठीक ठाक परफॉर्म किए हैं, पर इतना अच्छा नहीं किए। और जबकि ऊपर मैं बात करूँ यहाँ पे नशल की, तो ये भी अच्छे प्लेयर हैं, देख सकते हैं चार मैचेस में लगातार विकेट निकाल के आ रहे हैं ये, तो चाहें तो आप इनको ले सकते हैं। बाकी विलियम्स की अगर मैं बात करूँ, पिछले मैच में अच्छा परफॉर्म किया था, पर लेकिन मैं यहाँ पे इसी टीम के साथ जाऊँगा। देखिए मैंने यहाँ पर आपको रिस्क बता दिया मैंने क्यों लिया है। तो देखिए मैंने यहाँ पर मकोनी को इस मतलब क्लार्कसन को इसीलिए लिया है क्योंकि चार ओवर का बॉलिंग कराएगा, प्लस अगर टॉप ऑर्डर फेल होता है टीम का, हार्ड हिटिंग बैटिंग भी करना जानता है ये, तो डेफिनेटली मैं इसको ज़रूर ट्राई करूँगा, ड्रॉप नहीं करना चाहूँगा। एक और आपके लिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा वो यहाँ पर है टॉड आशल, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, ये भी पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी करा के आ रहा है। तो जो भी मैंने आपको ये प्लेयर्स बताए सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन सभी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। ग्रांड लीग की कॉम्बिनेशन में थोड़ा बहुत चेंज करते रहना। बात करूँ मैं कैप्टन वाइस कैप्टन, किसे मैं कैप्टन किसे मैं वाइस कैप्टन बनाऊँ, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत ही ज़्यादा रिस्की पिक रहने वाली है। पहली पिक यहाँ पे डेरी मिशेल एकदम सेफ पिक है, इन्हें आप कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हैं। दूसरी पिक यहाँ पे ब्रेसवेल की और तीसरी पिक यहाँ पे वॉर्कर की।
तो मैं आपको यहाँ पे देखिए बताऊँ, अगर मैं बात करूँ ब्रेसवेल की, ये देखिए हर एक मैच में अच्छा परफॉर्म करें, हर एक मैच में। पिछले मैच में बात करूँ तिरपन रन भी बना के आ रहे हैं, यानी अच्छा बॉलर के साथ साथ अच्छी बल्लेबाजी भी करना जानता है ये। तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर ब्रेसवेल को बना देता हूँ कैप्टन। अब मैं बात करूँ वाइस कैप्टन की, वॉर्कर। अगर यहाँ पे देखिए सीएस की टीम पहले बैटिंग करती है तो वॉर्कर बहुत ही अच्छी बैटिंग करेंगे, हार्ड हिटिंग करेंगे। इनकी मैं अगर पॉइंट्स की बात करूँ तो ये भी बहुत ही कमाल का प्लेयर है। तो यहाँ पे चलिए मैं कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं दोनों को बना देता हूँ। बाकी यहाँ पर देखिए डेरी मिशल की मैं बात करूँ तो इनके मैं पॉइंट्स आपको दिखाऊँ तो ये भी बहुत ही कमाल के प्लेयर हैं, देख सकते हैं लगातार अच्छे पॉइंट करके आ रहे हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे थोड़ा बहुत रिस्क रहेगा, तो चलिए मैं रिस्क लेके यहाँ पे मिशल को बना देता हूँ, क्योंकि जो वॉर्कर हैं वो बैट्समैन है। मान लीजिए अगर ये दस या बीस रन बना के आउट हो जाते हैं, उसके बाद हमारा वाइस कैप्टन या कैप्टन का पॉइंट खराब हो जाएगा। जबकि जो ब्रेसवेल मिशल है चार चार ओवर स्पेल कराते हैं, साथ में बैटिंग भी करेंगे। तो यहाँ पर मैं इन दोनों को ही अपना कैप्टन वाइस कैप्टन रखूंगा। बाकी आपकी मर्जी है, ट्राई कर लेना अगर वॉर्कर को करना चाहें। बल्कि मैं आपको ग्रांड लीग की पिक्स बता देता हूँ। मैक्लोर भी बहुत ही अच्छे वाइस कैप्टन बन सकते हैं, Will Young भी बहुत ही अच्छे वाइस कैप्टन बन सकते हैं। तो मैं अपनी इस टीम को दोस्तों सेव कर देता हूँ। एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को सेव कर सकते हैं। डेफिनेटली आप लोग इस टीम के साथ जरूर वॉन करेंगे। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर ग्रांड लीग की टीम की। ग्रांड लीग की टीम में मैं देखिए सेम ही टीम रखूँगा, और कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकता हूँ। कैप्टन Will Young और वाइस कैप्टन मैक्लोर, ये मेरी ग्रांड लीग की टीम रहेगी। तो मैं इस ग्रांड लीग की टीम को भी सेव कर देता हूँ। ज़्यादा चेंजेस मैं करना पसंद नहीं करता हूँ। जब सभी टीम्स में वन टीम के साथ मैं ज़्यादातर सारे कॉन्टेस्ट प्ले कर लेता हूँ। ग्रांड लीग भी खेलता हूँ तो वन टीम के साथ खेल लेता हूँ, बस कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़े बहुत चेंज कर देता हूँ। तो ये हमारी ग्रांड लीग की टीम होगी। देखिए कैप्टन ने Will Young को इसलिए बनाया, अगर बैटिंग आ गई तो ये तीस गेंदों पे सत्तर रन तक मार सकता है, अच्छा प्लेयर है। और मैक्लोर भी बहुत ही अच्छा प्लेयर आपके लिए रहने वाला है। तो एक बार आप लोग हमारी हेड टू टीम का प्रीव्यू देख लीजिए। ये हमारी हेड टू टीम रहेगी और ये हमारी ग्रांड लीग टीम रहेगी। एक बार आप लोग इसका भी प्रीव्यू देख लीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है और आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जाकर लाइक कर दीजिए। एक लाइक करने में आपको एक सेकंड से भी कम समय लगेगा। अगर आपको वीडियो ख़राब लगी हो तो आप लोग डिसलाइक भी कर सकते हैं, मर्जी आपकी है। चैनल पर अगर पहली बार आए हो, ये आवाज़ पहली बार सुन रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। पास में जो घंटा है उसको ज़रूर दबा देना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी, तो ज़रूर कर लेना। बाकी लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, टॉस के बाद जो भी मैं चेंजेस करूंगा अपनी टीम में वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा बिल्कुल फ्री में। तो इसीलिए अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाकर ज्वाइन कर लेना, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। उनतीस सौ से ज़्यादा लोग ऑलरेडी यहाँ पर ज्वाइन हैं और फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग अगर अभी तक ज्वाइन ना हुए हो तो जाकर जरूर ज्वाइन कर लेना हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो दोस्तों मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। तब तक के लिए आप लोग जहां भी रहेगा सुरक्षित रहेगा, हंसते रहेगा, मुस्कुराते रहेगा। जितने भी मैचेस हैं जहां पर भी आप इन्वेस्ट करें ऑलवेज विन करें हमारी टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो दोस्तों मिलूंगा मैं आप लोगों से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।